हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके न्यू चैनल PCS Maker पे। तो फ्रेंड्स, मैं Manish Arya आज फिर एक और रिवीजन का क्विक रिवीजन के लिए एक वीडियो लेके आया हूं। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा हमारा जो वीडियो है वो भारत में मुद्रा, कला और संस्कृति और गांधी युग से संबंधित होते हैं। फ्रेंड्स, ये आपको टॉप 42 क्वेश्चन आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। और फ्रेंड्स, ये देखिए रिवीजन नंबर 11 है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप इसे रिवीजन के तौर पे इस वीडियो को जरूर देखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और हाँ, कमेंट करके आप जरूर बताइएगा कि आपका स्कोर क्या हुआ प्लीज़, क्योंकि फ्रेंड्स ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अगर आप देखिएगा तो आपको ज़्यादा आपको रिविजन क्विक रिविजन के लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन पे, और हाँ, स्कोर कमेंट जरूर कीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली कब शुरू की गई? तो वन का C is the right answer 1957 में। तो भारत में दशमलव मुद्रा जो प्रणाली जो शुरू हुई थी वो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में शुरू हुई थी। अगला क्वेश्चन है दो नंबर की भारत में कागजी मुद्रा का प्रचलन किस वर्ष हुआ? तो दो का A is the right answer अठारह सौ बासठ ईस्वी में कागजी मुद्रा का प्रचलन शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है आपका थ्री नंबर क्वेश्चन है क्या कि भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो थ्री का C is the right answer Tamil Nadu का है। अगला क्वेश्चन है हमारा फोर नंबर कि दो अक्टूबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो फोर का राइट राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अहिंसा दिवस। तो याद रखिए फ्रेंड्स कि दो अक्टूबर को हम लोग किस रूप में मनाते हैं? तो अहिंसा दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका फाइव नंबर कि गांधी जी ने किस घटना से दुखी होकर असहयोग आंदोलन को को स्थगित कर दिया? तो फाइव का A is the right answer Chauri Chaura कांड के कारण। तो गांधी जी ने चौरी चौरा कांड से दुखी होकर असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। अगला क्वेश्चन है आपका सिक्स नंबर कि एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है। तो एक रुपए के नोट पे जो हस्ताक्षर होते हैं तो याद रखिएगा right answer option number B, यानी कि वित्त सचिव का। तो हमेशा वित्त सचिव का एक रुपए के नोट होते हैं, उसके ऊपर जितने पाँच दस पंद्रह बीस मतलब जो भी आपके सौ दो सौ रुपये के नोट पे जो हस्ताक्षर होते हैं, याद रखिएगा आरबीआई के गवर्नर के होते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग ये कमेंट करके बताइएगा कि अभी वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है और उनका पोजीशन क्या है, मतलब वो कैवे नंबर के गवर्नर है, ठीक है। तो फ्रेंड्स कमेंट जरूर कीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग सेवन नंबर कि जात्रा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो सेवन का C is the right answer Paschim Bengal का है। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर, वर्तमान में भारत में थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? तो एट का C is the right answer 2011-12।
अगला क्वेश्चन है आपका 9 नंबर, भारत में पहली बार रुपया नामक सिक्का का प्रचलन किस शासक के द्वारा किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 9 का B is the right answer Sher Shah Suri ने। तो भारत में पहली बार रुप-, रुपया नामक सिक्का का प्रचलन शेर शाह सूरी के शासनकाल के द्वारा मतलब के द्वारा किया गया था। और याद रखिएगा जो ग्रैंड ट्रंक रोड है वो किन्होंने बनाया था? तो शेर शाह सूरी ने ही बनवाया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका 10 नंबर कि भारत का सर्वाधिक विदेशी मुद्रा किसके आयात पर खर्च होती है? तो 10 का C is the right answer petroleum. अगला क्वेश्चन है आपका 11 नंबर, महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का पालन प्रयोग कहाँ किया? तो 11 का A is the right answer Champaran में किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा 12 नंबर क्वेश्चन है आपका कि किस घटना के विरोध में गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि लौटा दी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो 12 का C is the right answer Jallianwala Bagh हत्याकांड। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध में गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि लौटा दी थी। अगला क्वेश्चन है आपका 13 नंबर कि ग्रेशम का नियम का संबंध किससे है? तो 13 का B is the right answer मुद्रा प्रचलन से है। अगला क्वेश्चन है 14 नंबर कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो याद रखिए फ्रेंड्स इनके जो राजनीतिक गुरु थे कौन थे? तो याद रखिए Gopal Krishna Gokhale. Right answer option number D आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा फिफ्टींथ नंबर कि यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो फिफ्टींथ का C is the right answer Karnataka का। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो यक्षगान कर्नाटक का राष्ट्रीय लोक नृत्य है। अगला क्वेश्चन है आपका 16 नंबर कि भारतीय मुद्रा निर्गमन किस प्रणाली पर आधारित है? तो सिक्सटीन का C is the right answer न्यूनतम कोष प्रणाली के पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है आपका 17 नंबर, एलोरा की गुफा भारत के किस राज्य में है? तो सेवनटीन्थ का D is the right answer Maharashtra के औरंगाबाद जिले में एलोरा की गुफा स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका एटीन्थ नंबर कि मुद्रास्फीति में किसको लाभ होता है? तो एटीन्थ का C is the right answer ऋणी व्यक्ति को लाभ होता है। अगला क्वेश्चन है आपका नाइनटीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि सबसे महंगी मुद्रा कौन है? तो 19 का A is the right answer pound है। अगला क्वेश्चन है आपका 20 नंबर, महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को किसके द्वारा किया गया? तो पहले याद रखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन कि महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? तो 30 जनवरी को हुई थी 1948 में, ठीक है। और इस किसने मतलब मारा था? तो 20 का A is the right answer Nathuram Godse ने महात्मा गांधी जी को मारा था। अगला क्वेश्चन है आपका 21 नंबर क्वेश्चन है क्या कि गांधी जी के द्वारा दांडी मार्च, दांडी मार्च के समय उनके कितने अनुयायी उनके साथ थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 21 का B is the right answer याद रखिएगा 78 यानी कि 78 अनुयायी उनके साथ थे।
अगला क्वेश्चन है आपका 22 नंबर कि किस आंदोलन में महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो, डू और डाई का नारा दिया गया? तो 22 का D is the right answer, Bharat छोड़ो आंदोलन। तो याद रखिएगा कि भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन है आपका 23 नंबर कि अभी तक भारत में कितनी बार मुद्रा का अवमूल्यन किया गया है? तो 23 का B is the right answer, 3 बार किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका 24 नंबर कि हरि प्रसाद चौरसिया संबंधित है, तो किससे है? तो 24 का B is the right answer, बांसुरी वादन से। अगला क्वेश्चन देखिएगा 25 नंबर कि महात्मा गांधी अपने जीवन में सिर्फ एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष कहाँ के सम्मेलन में बने थे? तो 25 का B is the right answer, Belgaum अधिवेशन के सम्मेलन में बने थे। अगला क्वेश्चन है आपका 26 नंबर कि कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 26 का A is the right answer, Andhra Andhra Pradesh का। अगला क्वेश्चन है आपका 27 नंबर, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष में लौटे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो 27 का A is the right answer, 1915। ठीक है, तो फ्रेंड्स याद रखिएगा प्रवासी दिवस हम लोग कब मनाते हैं? तो इन्हीं के लौटने पे हम लोग प्रवासी दिवस मनाते हैं, जो महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से हमेशा के लिए 1915 यानी कि 1950 में लौट गए थे। तो फ्रेंड्स आप बस आपको डेट कमेंट करना है कि हम लोग प्रवासी दिवस कब मनाते हैं, तो बस प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपको एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन याद हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका 28 नंबर कि एक रुपये मूल्य से अधिक के सभी नोटों पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो 28 का A is the right answer, RBI के गवर्नर का। मैंने अभी बताया कि एक रुपये के जो मूल नोट है उस पर वित्त सचिव का सिग्नेचर होता है, लेकिन एक रुपये से अधिक के सभी नोटों पर किसका होता है? तो आरबीआई के गवर्नर का होता है। तो मैं फ्रेंड्स आप लोग से मैं क्वेश्चन कल पूछा था कि आरबीआई के गवर्नर कौन है, तो याद रखिएगा अभी वर्तमान में शक्तिकांत दास है और वे पच्चीसवें नंबर पोजीशन में कहीं पूछ देता है, तो याद रखिएगा पच्चीसवें नंबर के वे गवर्नर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 29 नंबर कि प्लास्टिक मनी किसे कहा जाता है? तो 29 का A is the right answer, credit card को कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन है 30 नंबर की कथकली किस राज्य का शास्त्रीय शास्त्रीय नृत्य है? तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि केरल का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फर्स्ट नंबर कि मोहिनीअट्टम नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो थर्टी फर्स्ट का D is the right answer, Kerala का है। अगला क्वेश्चन है हमारा थर्टी टू नंबर कि महात्मा गांधी भारत में सत्याग्रह का प्रयोग पहली बार किस आंदोलन से शुरू किया? तो थर्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि नील आंदोलन से। तो महात्मा गांधी भारत में सत्याग्रह का प्रयोग पहली बार नील आंदोलन से क्या किया, शुरू किया। अगला क्वेश्चन है हमारा थर्टी थ्री नंबर कि महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 33 का B is the right answer, Subhash Chandra Bose ने पहली बार महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। अगला क्वेश्चन है हमारा 34 नंबर कि कथक कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? तो 34 का C is the right answer, Uttar Bharat का। कथक जो है वो उत्तर भारत का प्रसिद्ध नृत्य है। 35 नंबर क्वेश्चन है आपका कि लिंगराज का मंदिर भारत में किस राज्य में है? तो 35 का A is the right answer, Orissa में है। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिएगा हमारा 36 नंबर क्वेश्चन है कि राजघाट किस महान व्यक्ति का समाधि स्थल है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 36 का D is the right answer, Mahatma Gandhi ji का। तो राजघाट याद रखिएगा महात्मा गांधी जी का समाधि स्थल है। अगला क्वेश्चन है आपका 37 नंबर कि पोस्ट डेटेड चेक की संज्ञा गांधी ने किस प्रस्ताव को दिया था? तो 37 का C is the right answer, Cripps प्रस्ताव को दिया था। अगला क्वेश्चन हमारा 38 नंबर कि देवास बैंक नोट प्रेस भारत के किस राज्य में है? तो 38 का A is the right answer, Madhya Pradesh में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39 नंबर कि भारतीय रुपए के नए चिन्ह रुपए का डिजाइन किसने तैयार किया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 39 का A is the right answer, doctor Uday Kumar ने तैयार किया था। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है 40 नंबर कि गांधी जी को अर्धनंग फकीर किसने कहा था? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 40 का A is the right answer, Winston Churchill ने। तो गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था विंस्टन चर्चिल ने। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे जो टॉप 40 क्वेश्चन था और यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग कमेंट करके आप स्कोर जरूर बताइएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आज का हमारा जो रिवीजन नंबर 11 है। तो फ्रेंड्स अगर अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स प्लीज़ आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा, और कोई आपका ग्रुप है तो प्लीज़ आप उसे रिवीजन, क्विक रिवीजन के लिए आप इसे शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और हाँ, आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा टेलीग्राम का तो होगा, तो उससे आप ज्वाइन हो जाए, क्योंकि आपको डेली रात में 9 बजे आपको टेस्ट लिया जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो प्लीज़ आप जुड़िए PCS maker YouTube channel से। तो मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो नए अंदाज के साथ। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।